हेलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में में आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने इंफिनिक्स नॉट 40 X Android में अगर आपके मुबाइल फोन में मैंसे सेंड नहीं हो रहा है तो इस प्रॉलम का अफसल्व कैसे कर सकते हैं आज के इस वीडियो में में आपको डीटेल मैजान कारेी देने वालों तो चलिए यह वीडियो का में ऑसल्ड करते हैं देखें दोस्तों सबसे पहले तो आपको अपने मुबाइल फोन में एक बार री स्टार्ट कर लेना है ठीक है अब देखे अगला काम यह करना है कि आपकी मुवैल फोन का यह जो message का app है ने इस message का app को उगली से दबा के रखना है तो आपका यह छोटा जपीज ओपन होता है इसमें देखे एप इंफो लिखाना इसे tap करना है अब इस वाले page में नीचे storage का यह option टैप करना है अब यहाँ पर यह clear catch का यह वाला option टैप करना है तो यह catch के समला data यह 0 हो जाता है तो यहाँ पर दोस्तों अगला काम यह करना है कि मुवैल फोन का software आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है इसके लिए पहले फोन का internet चालू रखना है इसके बाद फोन का setting page उपन करना है इसमें आपको टैप करें फोन का software अपडेट करना है अब दिखें अगला काम यह करना है कि मुवैल फोन को reset करना है दिखें मुवैल फोन को reset आपको तब करना है जब मेरे बताय हुए पिछली प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते है तब आपको फोन को reset करना है अदर्वाइस नहीं कर जाएगी लेकिन phone को research करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है पहली बात ही ध्यान रखने आपके mobile phone का जो data उसका backup ले लिचे अपने phone में और दूसरी बात ही ध्यान रखने आपके phone की Gmail ID और उसका password आपको पहले से note करके रखना है तो यह दो काम पहले करने है उसके बात phone को research करना है ठीक है तो मेरे बताएवे तरीकों से आपके problem solve जो है हो जाएगी ठीक ना